हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम धीरज मोहन द्विवेदी एंड स्वागत है आपके फेवरेट चैनल Magnet Brains पर। Magnet Brains एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है बिल्कुल फ्री ऑनलाइन एजुकेशन और वो भी एक क्वालिटी एजुकेशन। और एक और बात मैं आपको इन्फॉर्म करना चाहता हूं कि Magnet Brains पर आपके किंडरगार्टन से लेके class 12 तक के सारे बुक्स, ई बुक्स अवेलेबल हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सिंपल जो भी आपका वीडियो है उसके डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहां पर आपको एक फॉर्म मिलेगा, उस फॉर्म को फिलअप करें, फिर जो हमारी Magnet Brains की टीम है वो आपसे कोऑर्डिनेट करेंगी, ठीक है। ये जो बुक्स अवेलेबल हैं, है ना, इसको हमने कैटेगराइज किया है, ठीक है। लाइक सैंपल पेपर बुक्स अलग हैं, उसके बाद आपके मल्टीपल चॉइस बुक्स आपके अलग हैं, ऐसे वैरायटी ऑफ बुक्स आपको मिलेंगे, ठीक है। तो आप लोग वहां पर फॉर्म फिलअप करें, ठीक है, देन हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी, ठीक है। तो चलें आज हम शुरू करते हैं आपके class 12 physics का जो चैप्टर है, chapter number that is 7, alternating current का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम शुरू करेंगे, that is charging and discharging of capacitor through resistor. मतलब किसी capacitor को अगर हम चार्ज करते हैं या जब हम डिस्चार्ज करते हैं तो वहां पर क्या कहानी होती है उसको लेके बात करेंगे, ठीक है। मेरी बात को सुनना ध्यान से। यहां पर बेसिकली अपन क्या देखने वाले हैं कि मेरे पास एक capacitor है, मैं उसको चार्ज करने वाला हूं, ठीक है। आप लोग को पता होगा कि capacitor को कंडेंसर भी कहते हैं, ठीक है। तो किसी capacitor को अगर हमें चार्ज करना है तो एकदम से वो चार्ज नहीं होगा, है ना, it takes some time to charge, ठीक है। तो ड्यूरिंग charging अगर मान लो मुझे किसी इंस्टेंट पर मालूम करना है कि capacitor में अभी कितना चार्ज है, ठीक है, वो मैक्सिमम चार्ज नहीं है, अभी charging चल रही है, किसी इंस्टेंट का चार्ज अगर मुझे निकालना है तो उसके लिए मुझे एक ऐसा एक्सप्रेशन चाहिए जिससे मैं निकाल पाऊं किसी इंस्टेंट का चार्ज। सिमिलरली अगर discharging चल रही है तो किसी इंस्टेंट पर चार्ज कितना है capacitor के पास, ठीक है, वो हम कैसे निकालेंगे, उसके लिए हम एक्सप्रेशन देखने वाले हैं। तो बेसिकली यहां पर हम देखने वाले हैं किसी भी इंस्टेंट पर चार्ज की वैल्यू कैसे निकाली जाए। क्लियर है? शुरू करें, चलो। तो पहले अपन देखते हैं यहां पर, देखो <clears throat> मैंने यहां पर लिया एक capacitor, ये Resistor, सर्किट कैसा भी हो रेजिस्टेंस तो रहेगा ही उसके अंदर, ये रेजिस्टेंस आर, इसका कैपेसिटेंस सी। देखो यहां पर ये लिया मैंने एक बैटरी जिसका ईएमएफ मैंने मान लिया ई, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर ये है की, ठीक है। चलो अब देखो ध्यान से, यहां पर ये आपका टर्मिनल 1 मान लो, ये टर्मिनल 2 मान लो, ये टर्मिनल 3 मान लो, ठीक है। ये आपका की है के, है ना। अब क्या करोगे आप, यहां पर इस की को प्रेस करोगे, मतलब प्रेस करोगे मतलब ये जो आपका 1 है और 2 ये कनेक्शन में आएंगे और ये यहां से उठ जाएगा, तो ये नीचे आएगा और ये ऐसे जाएगा लाइक this. तो अब आपका जो की है वो ऐसा हो जाएगा, है ना, ये मान सकते हो आप लोग, ठीक है। तो यहां पर देखो, इसका मतलब जैसे ही इसको प्रेस करोगे 1 और 2 कनेक्ट हो जाएंगे, मतलब ये जो आपका बैटरी है ये वर्किंग में आ जाएगा और ये capacitor को चार्ज करना शुरू कर देगा। Is it clear? ठीक है। अब यहां पर charging इसकी शुरू हो चुकी है, ठीक है। अब किसी इंस्टेंट पर मान लो कि इसके पास चार्ज कितना है, Q है। ये Q maximum charge नहीं है, किसी इंस्टेंट का चार्ज है, अभी और चार्ज होना बाकी है, ठीक है। मैंने ये मान लिया कि किसी इंस्टेंट पर इसके पास चार्ज कितना है, Q है, और उस इंस्टेंट पर जो करंट है वो है I, मान लिया मैंने, ठीक है। तो मैं यहां पर लिखता हूं let, let Q be the charge at any instant, at any instant, and I be the current at that instant, at that instant, ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान से आगे, तो उस इंस्टेंट पर जब इसमें चार्ज है Q, करंट है सर्किट में I, उस इंस्टेंट पर आप बताओ इस capacitor का वोल्टेज कितना होगा, तो वो होगा Q by C ना, चार्ज अपॉन कैपेसिटेंस होता है वोल्टेज अक्रॉस capacitor. तो देखो यहां पर मैं बोलूंगा उस इंस्टेंट पर voltage across capacitor is Q by C, और Resistor के अक्रॉस वोल्टेज कितना होगा, I into R. Voltage across resistor is I into R. Clear? ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर क्या मैं बोल सकता हूं उस इंस्टेंट पर ये जो बैटरी का ईएमएफ है वो इन दोनों के वोल्टेज का सम के बराबर होगा ना भाई, इसी में से इन दोनों में बंटवारा हुआ है ना, हम ये बोलेंगे। तो आप बताओ हम ये बोल सकते हैं E is equal to this voltage plus this voltage, ठीक है। तो हम यहां पर बोलेंगे since E is equal to what, VC plus VR, मतलब Q by C plus I into R. This is equation number 1।
Is it clear? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर। अब अगर मान लो capacitor फुल्ली चार्ज हो गया है ना, अच्छा आप लोग को ये मालूम है ना capacitor को कंडेंसर ही बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। तो कहीं कहीं बुक्स में देखोगे कंडेंसर लिखा होता है, कहीं पर capacitor लिखा होता है, ठीक है। तो मैंने कहा कि अगर ये capacitor फुल्ली चार्ज है, ठीक है, तो मान लो उस समय इसके पास चार्ज कितना हो गया, क्यू नॉट हो गया। ये क्यू नॉट क्या है, full charge of capacitor. Clear है? मतलब उसके बाद चार्ज में कोई चेंजेस नहीं आएंगे, ठीक है। तो सुनो, जब ये capacitor फुल्ली चार्ज हो जाता है उस केस में हम कहते हैं करंट की वैल्यू जीरो हो गई है, है कि नहीं? तो करंट की वैल्यू जीरो हो गई है मतलब इसके अक्रॉस अब कोई ड्रॉपेज नहीं होगा। तो हम कहते भी ऐसा कि जब capacitor फुल्ली चार्ज हो जाता है तो आपका ये ओपन सर्किट की तरह बिहेव करता है, मतलब जो भी वोल्टेज आप दोगे वो पूरा का पूरा किसके क्रॉस होगा, capacitor के क्रॉस होगा। इसका वोल्टेज खत्म, क्योंकि करंट रहेगा ही नहीं, है कि नहीं? अब तुम ये भी देखो ना, जब capacitor फुल्ली चार्ज हो जाएगा तो अब उसके चार्ज में कोई चेंज नहीं है, तो अगर चार्ज में चेंज नहीं है मतलब dq by dt exist नहीं करेगा, और dq by dt ही तो होता है करंट, है कि नहीं? तो अगर चार्ज में चेंज नहीं है मतलब करंट नहीं है, ठीक है। तो यहां पर देखो हम ऐसा बोलेंगे, when capacitor is fully charged, fully charged, ठीक है, then Q become Q naught, और ये मैक्सिमम है मतलब अब इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, तो ऑब्वियस ही बात है then dq by dt, dq naught by dt आपका जीरो होगा, उसी को करंट बोलेंगे ना हम लोग, है ना, मतलब करंट जीरो हो जाएगा। और ये फैक्ट होता है कि capacitor सर्किट में जब charging होती है तो जब चार्ज बढ़ता है तो करंट की वैल्यू कम होती है, और जब वो फुल्ली चार्ज हो जाएगा ना तो करंट सर्किट का जीरो हो जाता है। क्लियर है ये चीज? ठीक है, आप लोगों ने ये पढ़ा होगा कैपेसिटेंस चैप्टर में कि इन स्टेडी स्टेट हम कहते हैं करंट की वैल्यू जीरो होती है, और स्टेडी स्टेट का मतलब आपका capacitor फुल्ली चार्ज हो गया है। क्लियर है? ठीक है, चलो, तो यहां पर करंट की वैल्यू जीरो, इसका मतलब जो भी बैटरी का ईएमएफ होगा, है ना, वो इसके वोल्टेज के बराबर होगा, या ये कह लें कि इसका वोल्टेज इस ईएमएफ के बराबर होगा, क्योंकि इसमें अब वोल्टेज नहीं होगा क्योंकि करंट है ही नहीं, तो आईआर एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। ठीक है, चलो, तो यहां पर ध्यान देना, इधर देखो, इधर देखो, तो यहां पर हम कहें, कह सकते हैं क्या, E is equal to Q naught by C, is it clear, है ना? ठीक है, तो यहां पर मैं लिख सकता हूं E is equal to Q naught by C, मतलब पूरा का पूरा जो बैटरी का ईएमएफ है वो वोल्टेज अक्रॉस capacitor हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, ये जो E है उसको लिख सकते हैं क्या Q naught by C, है कि नहीं, बाकी वैसा का वैसा। ठीक है, तो अब ध्यान देना आप लोग, तो यहां पर फ्रॉम वन, फ्रॉम वन मैं E को रिप्लेस करूंगा Q naught by C से, is equal to वो Q by C वैसा का वैसा प्लस I into R वैसा का वैसा। ठीक है, चलो अब देखो यहां पर इसको शिफ्ट करो उधर, Q naught by C minus Q by C is equal to I into R. ठीक है, यहां पर वन बाई सी कॉमन ले लो, Q naught minus Q बचेगा। क्या मैं करंट को लिख सकता हूं, ये देखो ये I क्या था, किसी इंस्टेंट का करंट था, तो उसको लिख सकते हैं ना dQ by dt भी यार, है ना, होता है ना I equal dQ by dt। ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर Q वाले को एक तरफ करो, dt को एक तरफ करो। ठीक है, तो यहां देखो dt को ऊपर इंटू कर रहा हूं और C इंटू R, तो ये हो जाएगा RC is equal to dQ by Q naught minus Q, है ना। तो आप देखो this equal to this बोलो या this equal to this बोलो, बात बराबर ही है। देखो ध्यान से, अब यहां पर मैं पहले इसको ले लेता हूं, dQ upon Q naught minus Q is equal to dt by RC। ठीक है, अब देखो यहां पर ध्यान से, मैं इसको इंटीग्रेट करने वाला हूं, तो integrating both sides, integrating both sides, अरे इंटीग्रेट करेंगे तभी तो अपन को चार्ज की वैल्यू मिलेगी किसी इंस्टेंट की। एंड don't forget, अपन को यहां पर किसी इंस्टेंट का चार्ज निकालने के लिए एक्सप्रेशन निकालना है। ठीक है, चलो तो इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड्स, तो क्या कहानी होगी यहां पर देखो, integration of dQ upon Q naught minus Q is equal to one upon RC को बाहर रखो, integration of dt। Clear ना? अब देखो यहां पर dQ upon Q naught minus Q का इंटीग्रेशन करना है, तो Q के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट करना है, तो ये Q variable होगा, तो one upon Q naught minus Q, ये क्यू नॉट कांस्टेंट है, तो one upon Q naught minus Q का इंटीग्रेशन होगा log of Q naught minus Q upon जो इस वेरिएबल का कोएफिशिएंट होगा वो नीचे कॉपी होगा ना, तो क्या है कोएफिशिएंट माइनस वन, नीचे कॉपी हो गया है कि नहीं। तो आप लोगों को पता होगा कि वन अपॉन एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स, लेकिन जो भी एक्स का कोएफिशिएंट होगा वो नीचे डिवाइड में आएगा। क्लियर? चलो अब देखो ध्यान से यहां पर आगे, वन अपॉन आरसी, वन का इंटीग्रेशन टी के रेस्पेक्ट में टी आएगा और ये रहा आपका प्लस सी। ठीक, चलो इसको दे दो आप इक्वेशन नंबर टू और आओ हम सी की वैल्यू निकालते हैं। सी की वैल्यू निकाली जाती है इनिशियल कंडीशन से। यहां पर इनिशियल कंडीशन क्या होगा, जैसी हमने की को प्रेस किया था, तो जैसी हमने उसको चार्ज करना शुरू किया था, उस इंस्टेंट पर आपका capacitor का चार्ज कितना होगा, जीरो। तुम ये बताओ, जैसे ही मैंने उसको प्रेस किया था, मतलब at t equal to zero, ठीक है, जैसे ही हमने उसको प्रेस किया था तो उस वक्त तो उस इंस्टेंट पर तो capacitor पे कोई चार्ज नहीं था ना यार, फिर charging शुरू हुई। तो आप बताओ, हम ये कह सकते हैं ना कि at t equal to zero, एकदम इनिशियल में capacitor में तो कोई चार्ज नहीं था, q equal to zero, ठीक है, तो यहां पर t रखोगे जीरो, ये खत्म, और q को क्या रखोगे जीरो, तो क्या आएगा minus of log of Q naught only. तो आप बताओ c की वैल्यू क्या मिलेगी यहां पर, ये तो जीरो हो गया, यहां माइनस को यहां लिख दो, लॉग ऑफ ये जीरो है तो ओनली क्यू नॉट ना, तो c की वैल्यू क्या मिली, minus of log of Q naught. Is it clear? ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, c को रिप्लेस करेंगे इससे इक्वेशन नंबर टू में, ठीक है, करें, चलो आओ ध्यान देना, फ्रॉम टू, देखो ध्यान से, from two minus of log of Q naught minus Q equal to T by R C, ठीक है, प्लस सी, और सी कितना है, minus of log of Q naught. Clear? ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर इसको इधर करो और इसको इधर करो, तो ये इधर आया तो minus T by R C, ये इधर गया तो log of Q naught minus Q, और ये तो यहीं पर ही है minus of log of Q naught. अच्छा तुम लोग को ये पता है ना, मैं बोल रहा हूं लॉग लेकिन लिख रहा हूं एल एन। इसका मतलब होता है, देखो एल एन लिखा हो ना, इसे कहते हैं नेचुरल लॉग। यहां पर बेस ई है, मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं अगर पूरा लॉग लिख रहे हो, जैसे लॉग ये लिख रहे हो मान लो, तो लॉग क्यू नॉट लिख रहे हो अगर मान लो, तो बेस ई लिखना पड़ेगा। तो या तो प्रॉपरली लॉग लिख लो या फिर ऐसा लिख लो, बात बराबर ही है। मतलब लॉग लिख करके फिर बेस में ई लिखना पड़ेगा, या फिर अगर तुम बेस में लिखना नहीं चाह रहे हो ई तो सिंपल एल एन लिख दो, वो भी सेम चीज है। ठीक है, चलो ओके। तो यहां पर देखो ध्यान से, यहां देखो, हां, तो ये आपका minus T by R C. अब बताओ log m minus log n, ये m का रोल कर रहा है, ये n का रोल कर रहा है, तो इसको लिख सकते हैं क्या, log of Q naught minus Q upon Q naught, हाँ है ना, ठीक है। अब देखो ध्यान से यहां पर, इसको पहले लिख लेता हूं, इसको बाद में लिखता हूं, चलेगा ना, ठीक है। तो आप बताओ L N of Q naught minus Q, ठीक है, upon Q naught equal to minus T by R C, ठीक है। अब देखो जब ये लॉग शिफ्ट होगा तो ये जो राइट वाली चीज है वो ई की पावर में चढ़ जाता है। तुम ये बताओ यहां पर बेस क्या है, ई ना, तो जब भी यहां से ये लॉग हटाते हैं तो जो राइट वाली चीज होती है ना वो बेस के पावर में चढ़ जाती है, मतलब ये पावर बन जाता है, पावर, ठीक है। देखो कैसे, Q naught minus Q upon Q naught, ये आपका पावर बन जाएगा, किसका, ई का। यहां पर बेस ई है ना, तो ई का पावर बन जाएगा minus T by R C, है कि नहीं, ठीक है। चलो तो ये हो गया आपका सिंपल कहानी। अब देखो यहां पर मैं अलग अलग करूंगा, मैं देखो Q naught upon Q naught, Q naught upon Q naught minus Q upon Q naught equal to E की power minus T by R C. तो आप देखो ध्यान से यहां पर ये cancel out, one minus Q upon Q naught equal to E की power minus T by R C. अब देखो ध्यान से यहां पर वन इसको इधर करो, माइनस ई की power minus T by R C is equal to Q by Q naught. Clear? तो अब देखो यहां पर Q naught को मल्टीप्लाई करो तो Q naught into one minus E की power minus T by R C is equal to what? Q। हाँ है ना, या ये कह लें अपन ऐसा, Q equal to Q naught into one minus E की power minus T by R C. Clear? तो आप बताओ देख करके यहां पर किसी भी इंस्टेंट का अगर आपको चार्ज निकालना है, मान लो किसी ने बोला कि यार पॉइंट वन सेकेंड में capacitor के पास कितना चार्ज है, तो यहां पर रखोगे पॉइंट वन सेकेंड, आर और सी की वैल्यू गिवन रहेगी, पुट कर देना, सिंप्लीफाई करना, मिल जाएगा आपको उस इंस्टेंट का चार्ज। क्लियर है कहानी? ठीक है, चलो तो ये आपका फॉर्मूला है, लेकिन अभी यहां पर ध्यान देना, यहां पर जो ये आर सी है, R C, here R C is time constant, जिसे बोलेंगे टाउ, टाइम कांस्टेंट है कि नहीं? मतलब मैंने कहा कि ये आर इंटू सी करने पर ना जो वैल्यू मिलेगी वो टाइम मिलेगी, टाइम मतलब आर इंटू सी करने पे जो भी चीज मिलेगी ना उसकी यूनिट सेकेंड होगी, ठीक है। तो आर इंटू सी एक टाइम होता है, तो उसे कहते हैं टाइम कांस्टेंट। अब तुम बोलोगे सर हम कैसे मान लें कि आर इंटू सी टाइम है, ठीक है। चलो मैं काम करता हूं, आर इंटू सी का डायमेंशन निकालता हूं, उसका डायमेंशन टाइम आना चाहिए, टी आना चाहिए, तो तो जस्टिफाई हो जाएगा ना, ठीक है। आओ देखो ध्यान से आप लोग यहां पर, इधर देखो, मैं आर इंटू सी का डायमेंशन निकालता हूं। पहले ये बताओ आर को लिख सकते हैं क्या वी अपॉन आई, लिख सकते हैं ना, ठीक है। अच्छा सी को लिख सकते हैं क्या Q equal to C V होता है, ठीक है। तो आप बताओ C क्या लिख सकते हो, Q by we, तो मैं Q by we लिख दूंगा मैं, लो V से V cancel हो गया है ना, ठीक है। मैं डायमेंशन की बात कर रहा हूं तो ये कैंसिल हो गया। और ये बताओ I को लिख सकते हैं क्या Q by T, Q से Q cancel, ये T ऊपर चला गया ना, आप देखो मतलब इसका डायमेंशन टाइम आ रहा है ना, है कि नहीं? मतलब R इंटू सी एक टाइम है, क्लियर है, जिसे कहते हैं टाइम कांस्टेंट, है ना। अब मेरी बात को सुनना ध्यान से, इधर देखो, अपना एक्सप्रेशन क्या था, Q is equal to Q naught into one minus E की power minus T by RC था ना, यहां पर RC, तो उसको मैंने क्या बोल दिया, टाउ। ये हो गया ना आपका एक्सप्रेशन।
है ना। तो here tau is RC, that is time constant. Clear? चलो अब मैं यहां पर कुछ कहना चाहता हूं। इस केस में टाइम कांस्टेंट कौन सा टाइम है, ठीक है, मतलब यहां पर मैं देखना चाह रहा हूं कि ये जो आपका R इंटू सी करने पे जो टाइम मिलेगा, इस टाइम पर चार्ज की वैल्यू कितनी होगी capacitor में, है कि नहीं। मतलब देखो सर्किट में रेजिस्टेंस गिवन रहेगा, capacitor गिवन रहेगा, तो आप बताओ R इंटू सी करने पे एक टाइम मिलेगा, तो उस टाइम पर कितना चार्ज होगा capacitor में, वो मैं निकालना चाह रहा हूं। तो यहां पर मैं का, का, क्या काम कर रहा हूं, at t equal to tau, मतलब आरसी, है कि नहीं। तुम ये बताओ, मान लो R इंटू सी सॉल्व करने पर आया, मान लो 0.2 सेकेंड आया, तो मैं ये देखना चाह रहा हूं कि 0.2 सेकेंड में चार्ज कितना होगा capacitor पे, ठीक है। तो जब टाइम आरसी के बराबर होगा तो चार्ज कितना होगा, तो ये देखो मैं यहां पर टी को रिप्लेस कर रहा हूं टाउ से, Q equal to Q naught into one minus E की power minus tau by tau, ये कैंसिल माइनस वन ना, Q naught into one minus ये ई की पावर माइनस वन, ठीक है। तो ये देखो Q naught into one minus E की पावर माइनस वन को क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन ई, ठीक है। तो अब देखो ध्यान से यहां पर, इधर देखो, यहां पर मैं क्या बोल सकता हूं, Q equal to Q naught into यहां पर E LCM E minus one upon E, ठीक है। अब देखो Q naught into E की वैल्यू होती है भाई 2.7 समथिंग, तो minus one upon two point seven, तो ये कितना हो जाएगा Q naught, ये 1.7 अपॉन 2.7, पॉइंट कैंसिल, तो आप बताओ Q naught into seventeen by twenty seven, ठीक है। तो बताओ कितना आएगा ये, तो यहां पर देखो कैंसिल करेंगे जीरो पॉइंट, है ना। अब देखो ध्यान से यहां पर 170, तो कितना आएगा 27 इंटू अगर करूं 6, तो 27 इंटू 6 कितना आएगा, थ्री फोर सॉरी टू फोर, और उसके बाद टू फोर और ट्वेल्व, वन सिक्सटी टू, ठीक है। 162 मतलब पॉइंट सिक्स आएगा, और फिर आप लोग डिवाइड कर ही लोगे वैसे, फिर एट जीरो, तो आई थिंक पॉइंट सिक्स थ्री के आसपास आएगा, ठीक है। तो अब देखो point six three times Q naught, और अगर मैं परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहूं तो 100 से इंटू कर सकता हूं, तो 63% ऑफ क्यू नॉट। इसका मतलब जब आपका टाइम आरसी के बराबर है, है कि नहीं, तो उस टाइम पर जो capacitor पे चार्ज होगा वो मैक्सिमम चार्ज का कितना परसेंट होगा? 63% होगा। मान लो उस capacitor में मैक्सिमम चार्ज हो सकता है 1000 आपका माइक्रोकूलम हो सकता है, मैंने ऐसा मान लिया, है कि नहीं, ठीक है। मैंने बोला यार 1000 माइक्रोकूलम हो सकता है आपका, या एक काम करते हैं ऐसा बेटर रहेगा, मान लो capacitor का मैक्सिमम चार्ज है 100 माइक्रोकूलम, है कि नहीं, तो आर इंटू सी उस टाइम पर कितना चार्ज होगा, तो 100 का 63% कितना होगा, 63, मतलब 63 माइक्रोकूलम होगा उस पर्टिकुलर टाइम कांस्टेंट के टाइम पर। तो हम ये कह सकते हैं ना, time constant is that time at which charge on a capacitor become 63% of total charge. ठीक है, तो हम ये कह सकते हैं time constant, time constant at sorry is that time, is that time at which charge on capacitor, charge on capacitor become what? आपका 63% of total charge. ठीक है, ये कहानी होती है। क्लियर है आपको ये चीज? ठीक है, अब देखो मैं यहां पर कुछ और कहना चाहता हूं। ठीक है, अभी मैंने स्टार्टिंग में एक बात कही थी ना, जब डेरिवेशन स्टार्ट किया था मैंने, कि जब आपका capacitor चार्ज होने लगता है, है ना, तो सर्किट का करंट कम होने लगता है, है कि नहीं? ठीक है, तो यहां पर एक काम करते हैं, ये मेरा फॉर्मूला है ना किसी भी इंस्टेंट का चार्ज निकालने के लिए, मैं यहां पर करंट का एक्सप्रेशन भी निकालना चाह रहा हूं मैं अब। ठीक है, तो ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो, तुम ये बताओ, since Q is equal to Q naught into 1 minus E की power minus T by tau है ना, ठीक है। अब एक काम करते हैं, मैं दोनों तरफ डिफरेंशिएट करता हूं टी के रेस्पेक्ट में, तो आप बताओ dQ by dt is equal to d by dt of Q naught into 1 minus E की power minus T by tau, है ना। चलो अब बताओ dQ by dt तो होता है I, उस इंस्टेंट का करंट। अब बताओ Q naught तो कांस्टेंट है, बाहर कर दो उसको। बताओ 1 का डेरिवेटिव 0 माइनस E की पावर दिस का डेरिवेटिव E की पावर दिस ही होता है, लेकिन ये इसका भी डेरिवेटिव होगा, तो इसका डेरिवेटिव t के रिस्पेक्ट में क्या होगा, माइनस वन बाय टाउ। चलो तो अब देखो ध्यान से, minus into minus plus Q naught by tau into E की power minus T by tau. अब बताओ क्यू नॉट अपॉन टाउ, ये चार्ज अपॉन टाइम ही तो है, ये टाइम ही तो होता है, और चार्ज अपॉन टाइम क्या होता है, करंट। और ये मैक्सिमम चार्ज है तो maximum charge upon time is maximum current ना, इंटू ई की power minus T by tau. बोलो हाँ या ना? ठीक है। अब देखो यहां से कैसे प्रूव हो रहा है कि जैसे जैसे चार्ज की वैल्यू बढ़ रही है करंट की वैल्यू कम हो रही है, ये प्रूव कैसे हो रहा है? तो यहां पर देखो थोड़ा सा ऑब्जर्व करना होगा आपको। आप ये बताओ at t equal to zero current की वैल्यू कितनी होगी? देखते हैं t इक्वल टू जीरो पे करंट की वैल्यू कितनी होगी। आओ देखो, if t equal to zero रखो यहां पर जीरो, e की पावर जीरो कितना होता है वन, तो ये पूरा वन हो जाएगा, तो one into I naught, I naught, मतलब एकदम इनिशियल में जैसी charging शुरू की थी एकदम इनिशियल में आपका capacitor पे चार्ज जीरो था लेकिन करंट मैक्सिमम था। बोलो हाँ है ना? ठीक है। अब देखो क्या हुआ, इधर देखना, मैं इस एक्सप्रेशन को नीचे करके आपको शो करता हूं। I is equal to I naught, तुम बताओ अगर मैं इसको नीचे कर दूंगा तो E की पावर t बाई टाउ हो जाएगा, बोलो हाँ है ना? ठीक है। अब देखो यहां पर ध्यान देना, जैसे जैसे t बढ़ेगा वैसे वैसे ये डिनोमिनेटर बढ़ेगा, और अगर ये डिनोमिनेटर बढ़ेगा तो ये I कम होगा ना, बोलो हाँ है ना? ये अगर डिनोमिनेटर बढ़ेगा तो होल वैल्यू कम होगी, मतलब करंट की वैल्यू कम होगी। ठीक है, तो ये आपका शो कर रहा है कि जैसे जैसे आपका चार्ज बढ़ता जाएगा, मतलब टाइम बढ़ता जाएगा, करंट की वैल्यू कम होती जाएगी। Is it clear? ठीक है, चलो अब यहां पर मैं एक और चीज कहना चाहता हूं, ठीक है, ध्यान देना आप लोग। यहां पर मैं ग्राफ बनाना चाह रहा हूं बिटवीन चार्ज एंड टाइम, ठीक है। तो ये देखो, since Q equal to Q naught into one minus E की power minus T by tau होता है, है कि नहीं? ठीक है, अब एक काम करते हैं, हम ये देखना चाह रहे हैं कि किस टाइम पर capacitor पे चार्ज कितना हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा, किस टाइम पर होगा ये, ठीक है। तो आप बताओ, मैंने बोला किस टाइम पर चार्ज की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी, मैंने ये बोला कि किस टाइम पर चार्ज की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी, या ये कह ले मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि किस टाइम पर वो capacitor फुल्ली चार्ज हो जाएगा। तो आप बताओ, for Q is equal to Q naught, fully charge का मतलब this Q become Q naught, ठीक है, तो Q naught equal to Q naught into one minus E की power minus T by tau, ये कैंसिल वन, तो यहां पर one is equal to one minus E की power minus T by tau, इसको इधर ले आओ, ई की power minus T by tau, one minus one is zero, ठीक। तो अब बताओ मैं इसको क्या बोलूंगा, ई की power minus T by tau is equal to zero, मतलब वन अपॉन ई की power T by tau is equal to zero बोल सकते हैं। जीरो को नीचे करो, उसको ऊपर करो, one upon zero equal to what, E की power T by tau, one upon zero मतलब infinity, infinity equal to E की पावर टी बाई टाउ। अब आप खुद सोचो यहां पर टी की कौन सी वैल्यू रखें ताकि इसकी वैल्यू इंफिनिटी हो, तो वो होगी आपकी टी इक्वल टू इंफिनिटी। मतलब यहां पर अगर आप इंफिनिटी रखोगे ना तो आपका इसका आंसर इंफिनिटी आएगा, ठीक है। इसका मतलब कि इनफाइनाइट टाइम के बाद आपका capacitor फुल्ली चार्ज होगा, है कि नहीं? तो ये बस थ्योरेटिकली है, लेकिन आपका कुछ टाइम के बाद आपका capacitor फुल्ली चार्ज हो जाता है। लेकिन हम यहां पर देख पा रहे हैं एक्सप्रेशन से कि इनफाइनाइट टाइम्स लगेगा capacitor को फुल्ली चार्ज होने में, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग अपन को ग्राफ बनाना पड़ेगा, है ना। जो यहां पर मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है उसी के अकॉर्डिंग ग्राफ बनता है। तो ये देखो ध्यान से, charging of capacitor का अगर ग्राफ बनाए तो ये आपका Q, ये आपका T, जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा चार्ज बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, लेकिन मान लो ये आपका मैक्सिमम चार्ज है Q not, वो मैक्सिमम चार्ज अटेन होने में इनफाइनाइट टाइम लगेगा, मतलब इसको टच होता हुआ नहीं दिखाना है अपन को, ठीक है। तो ये होगा आपका charging of capacitor का ग्राफ, क्लियर है? ठीक है, चलें तो एक काम करें आप लोग, पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, then this, then this and last ये। ठीक है, चलो तो अब अपन यहां पर शुरू करते हैं आपका discharging of capacitor. ठीक है, अब यहां पर मान लो capacitor आपका फुल्ली चार्ज है, मतलब स्टेडी स्टेट है, मतलब सर्किट में करंट फ्लो नहीं कर रहा है, है ना, फुल्ली चार्ज है आपका वो कंडेंसर capacitor. ठीक है, तो अब उसको डिस्चार्ज करना है अपन को, है ना, मतलब वहां से बैटरी को हटानी है। ठीक है, और एक और पाथ प्रोवाइड करना है ताकि वो डिस्चार्ज हो पाए। ठीक है, तो ये देखो सर्किट जो बनाया था ना मैंने, उसको दोबारा बना रहा हूं मैं। ये आपका capacitor जो कि फुल्ली चार्ज है अभी, ये आपका Resistor, ठीक है, इसका कैपेसिटेंस सी। अब देखो यहां पर जो आपका की था ना, ये देखो एक मिनट, यहां पर अभी क्या था, वो जो की था वो इससे ज्वाइन था जब टैप किया था अपन ने। अब क्या करना है, इससे ज्वाइन करना है, है कि नहीं। तो यहां पर देखो वन और ये थ्री कनेक्टेड है, पहले वन और टू कनेक्टेड था तो ये पिक्चर में था, है कि नहीं। अब इसको पिक्चर से आउट करना है, मतलब सर्किट से आउट करना है। ठीक है, चलो तो अब देखो ये आपका फुल्ली चार्ज है, तो ये डिस्चार्ज होना शुरू होगा इस पाथ के थ्रू, ये क्लोज पाथ देना पड़ेगा इसको, तभी उसकी discharging हो पाएगी, है ना। ठीक है, चलो अब ये बताओ, यहां पर अगर मुझे निकालना है discharging के वक्त कि किसी इंस्टेंट पर चार्ज कितना है, तो मुझे एक्सप्रेशन निकालना होगा। ठीक है, चलो अभी ध्यान देना, तुम ये बताओ जब हमने वन और टू को कनेक्ट किया था तो मैंने क्या बोला था, किसी इंस्टेंट पर जो ईएमएफ है बैटरी का वो इसका वोल्टेज प्लस इसका वोल्टेज होगा, है कि नहीं। ठीक है, लेकिन अब यहां पर ई इसको हटा दिया तो ई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। ठीक है, अब देखो मान लो discharging चल रही है तो किसी इंस्टेंट पर चार्ज कितना हो गया, डिस्चार्ज होकर के क्यू हो गया, थोड़ा चार्ज कम हो गया, इनिशियल चार्ज था क्यू नॉट, है कि नहीं। फिर discharging हो रही है तो किसी इंस्टेंट पर मान लो चार्ज बचा हुआ है क्यू, और उस इंस्टेंट पर जो करंट है वो कितना है आपका, वो करंट कितना है आपका आई। ठीक है, तो यहां पर ध्यान देना, let लेट मैंने कहा Q be charge, यहां पर charge at any instant and current and I be the current at that instant, ठीक है, एट दैट इंस्टेंट। चलो अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, तो यहां पर E हमने जीरो कर दिया, मतलब इसको हटा दिया, मतलब E जीरो हो गया। तो मैं क्या लिख सकता हूं, देयरफॉर जीरो इक्वल टू इसका वोल्टेज प्लस इसका वोल्टेज I इंटू आर, है कि नहीं? पहले यहां पर E था ना, अब E तो है नहीं, तो E जीरो, ठीक है। तो अब ये बोलेंगे हम लोग यहां पर, इसको इधर शिफ्ट कर दो या एक काम करो, है ना, इसको इधर शिफ्ट कर दो, minus Q by C is equal to what, I into R, और इस I को लिख सकते हैं क्या, D Q by D T into R, है कि नहीं? ठीक है, चलो अब ध्यान देना आप लोग यहां पर, इधर देखो मैं Q को नीचे कर रहा हूं, इसको ऊपर कर रहा हूं, minus D T by R C is equal to D Q by Q, clear? इसको नीचे, इसको नीचे, इसको ऊपर, क्लियर? ठीक है। अब यहां पर मैं इसको पहले लिख करके फिर इसको लिखूं, चलेगा ना? ठीक है, तो ध्यान देना आप लोग यहां पर, और dq by dt, sorry Q is equal to minus dt by RC, ठीक है। अब यहां पर क्या करते हैं अपन, इसको इंटीग्रेट करते हैं, तो integrating both sides, integrating both sides. चलो तो यहां पर देखो ध्यान से, वन अपॉन क्यू का इंटीग्रेशन क्यू के रेस्पेक्ट में लॉग क्यू, और यहां पर माइनस वन बाय आरसी बाहर, और यहां पर वन का इंटीग्रेशन टी के रेस्पेक्ट में टी हो जाएगा, और ये प्लस सी, क्लियर? चलो अब देखो यहां पर इसको दे दो इक्वेशन नंबर वन। अब बताना देख करके यहां पर मुझे सी की वैल्यू निकालनी है, और सी की वैल्यू निकालने में हम यूज करते हैं इनिशियल कंडीशन, मतलब एकदम इनिशियल में क्या कहानी थी। तो आप बताओ discharging के इनिशियल में क्या कहानी थी, तो इनिशियल में वो capacitor फुल्ली चार्ज था, मतलब at t equal to zero the charge on capacitor is Q naught ना, ठीक है। तो आप बताओ At t equal to zero आपका Q कितना होगा, Q नॉट होगा, मानते हो? ठीक है, तो यहां पर देखो, यहां रखो जीरो और यहां रखो Q नॉट, तो C की वैल्यू क्या होगी, ये तो जीरो हो गया, लॉग ऑफ Q नॉट ना, क्लियर? ठीक है, तो ये C की वैल्यू लॉग Q नॉट यहां रख दो, है ना, तो देखो ध्यान से क्या हो जाएगा आपका यहां पर फ्रॉम वन। अब देखो ध्यान से, log Q clear is equal to minus T by R C plus C की वैल्यू क्या होगी, लॉग क्यू नॉट, है ना। ठीक है, अब इसको शिफ्ट करो लेफ्ट में, तो देखो क्या हो जाएगा, लॉग Q इक्वल टू, अच्छा इसको शिफ्ट करना है अपन को, तो यहां देखो log Q minus log Q naught equal to what, minus T by RC. ठीक है, अब देखो ध्यान से यहां पर log m minus log n is log m by n equal to minus T by RC। ठीक है, अब देखो यहां पर ध्यान से, यहां पर जब log हटेगा तो मैंने कहा था ना ये वाली चीज e की पावर में आ जाएगी, बिकॉज यहां पर बेस e होता है, तो जो भी राइट वाली चीज है वो पावर बन जाती है। तो Q by Q naught is equal to E की power minus T by RC। ठीक है, चलो तो यहां पर आप क्रॉस इनटू करो, Q equal to Q naught into E की power minus T by RC। तो ये हो गया आपका एक्सप्रेशन, ठीक है, जिससे आप किसी भी इंस्टेंट का चार्ज निकाल सकते हो at the time of discharging, है ना। और यहां पर ये शो कर रहा है, ये जो फॉर्मेट होता है, ठीक है, ये डिके का ही शो करता है। तुम ये बताओ, यहां पर आरसी को हम टाइम कांस्टेंट बोलते हैं ना, ठीक है, ये देखो ई की power minus T by tau. अब यहां पर देखो ध्यान से, इसको अगर नीचे लिखोगे तो ई की पावर टी बाय टाउ हो जाएगा ना, तो जैसे जैसे टी बढ़ाओगे डिनोमिनेटर बढ़ेगा। आप यहां देखो ना, Q equal to Q naught upon E की पावर टी बाय टाउ लिख सकते हैं कि नहीं ऐसा? तो जैसे जैसे टी बढ़ेगा ये डिनोमिनेटर बढ़ेगा, तो होल वैल्यू कम होगी ना, मतलब Q कम होगा ना, मतलब चार्ज कम हो रहा है ना एज टाइम इंक्रीजेस, मतलब discharging हो रही है ना।
ठीक है, तो ये फॉर्मेट discharging का होता है, मतलब किसी का डिके को शो करता है। और अगर मान लो लिखा हो Q naught into one minus E की power minus T by tau, वो इंक्रीमेंट को शो करता है। क्लियर है ये चीज? ठीक है, चलो अब देखो यहां पर अगर मैं आपसे पूछूं कि यहां पर जो टाइम कांस्टेंट है ये कौन सा टाइम है, ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम यहां पर टाइम कांस्टेंट के बराबर अगर टाइम मानते हैं, ठीक है, देखते हैं कि जब आपका टाइम कांस्टेंट का टाइम हो जाएगा, मतलब आर इंटू सी करने पे जो टाइम मिलेगा उस टाइम पर जब डिस्चार्ज होगी, मैंने ये कहा कि जब आर इंटू सी करने पे जो टाइम मिलेगा उस टाइम पर देखते हैं कि चार्ज कितना बचेगा उस capacitor में, क्योंकि discharging हो रही है। ठीक है, तो यहां पर देखते हैं, आओ चेक करते हैं, सुनना ध्यान से। ठीक, मैंने बोला if T is equal to tau, तो आप बताओ Q equal to Q naught कितना होगा, E की पावर माइनस T को रखा टाउ, टाउ बाई टाउ, तो ये cancel one, Q naught upon E लिख सकते हैं। तो वन अपॉन ई जो होता है ना, ये पॉइंट थ्री सेवन के आसपास होगा आपका, है कि नहीं? ठीक है, तो पॉइंट थ्री सेवन के आसपास होगा क्यू नॉट, मतलब यहां पर मैं बोल सकता हूं Q equal to thirty seven percent of Q naught. मतलब टाइम कांस्टेंट वो टाइम है discharging के वक्त जब आपका capacitor में चार्ज कितना बचेगा, थर्टी सेवन परसेंट बचेगा। Is it clear? ठीक है, चलो तो यहां पर देखो ध्यान से, यहां पर मैं बोल सकता हूं therefore time constant is that time at which charge become 37% of Q naught during discharging. ठीक है, चलो अब यहां पर भी देखते हैं कि कितना वक्त लगेगा पूरा capacitor को डिस्चार्ज करने में, है ना। तो पूरा डिस्चार्ज करने का मतलब जो Q की वैल्यू है उसको जीरो करना है। ठीक है, तो ये देखो फॉर Q to be zero, तो यहां पर आप क्या करोगे, इसको जीरो करो, equal to Q naught into E की power minus T by tau. तो ये देखो zero by Q naught zero, ई की power minus T by tau. इसको लिख सकते हैं क्या, वन अपॉन ई की पावर टी बाई टाउ। तो इसको ऊपर करो, जीरो को नीचे करो, T by tau is equal to one upon zero. तो आप बताओ one upon zero is infinite, तो टी की कौन सी वैल्यू लें ताकि उसकी वैल्यू इंफिनिटी आए, तो टी आपका इंफिनिटी ना, मतलब इन्फानाइट टाइम लगेगा capacitor को डिस्चार्ज होने में, है कि नहीं, मतलब चार्ज जीरो होने में, ठीक है। तो यहां पर अगर ग्राफ बनाने के लिए कोई बोलेगा Q और T में, तो इनिशियल में तो उसके पास चार्ज है Q not, फिर वो डिस्चार्ज होना शुरू हुआ, टाइम बढ़ता गया, लेकिन इनफाइनाइट टाइम लगेगा उसको जीरो होने में, तो ये टच करके नहीं दिखाना अपन को, है कि नहीं, ये कहानी है। क्लियर? चलो, तो ये हो गया आपका सिंपल discharging of capacitor, है ना। तो एक काम करें आप लोग, पहले आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लें। चलें, यहां पर फिर अपना ये ओवर होता है, ठीक है। ये देखो, तो ये जो आपका charging and discharging of capacitor है यहां पर ओवर होता है, ठीक है। तो यहां पर क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ये जो टॉपिक है ना वो ज्यादा फेवरेट है आपके कंपटीशन के लिए, है कि नहीं, ठीक है। इसलिए आपने टॉपिक देख लिया। और यहां पर एसी में हम लोगों ने इसलिए इस टॉपिक को देखा क्योंकि यहां पर भी जो करंट है, जो चार्ज है, वो चेंज हो रहा है। और आप बताओ, alternating current के इंट्रोडक्शन में हमने क्या पढ़ा था कि alternating current उस करंट को कहते हैं जिसमें करंट की वैल्यू हर इंस्टेंट पर चेंज होती है, ठीक है। तो यहां पर भी जब हम बात कर रहे थे इसके प्रीवियस Video में कि आपका जो इंडक्टर है उसके अक्रॉस करंट की वैल्यू इंक्रीज जब होगी, जब डिक्रीज होगी, है ना, तो किसी इंस्टेंट का करंट, किसी इंस्टेंट का करंट आपके ग्रोथ या डिके में कैसे निकालेंगे। वैसे ही यहां पर charging और discharging में है कि जब charging होगी तो किसी इंस्टेंट पर चार्ज कैसे निकालेंगे, ठीक है, जब discharging होगी किसी इंस्टेंट में चार्ज कैसे निकालेंगे, तो वो कॉन्सेप्ट हम लोगों ने यहां पर देखा, ठीक है। अब जो नेक्स्ट Video है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से, और वो होगा आपका topic average value of alternating current and EMF, है ना, ठीक है। तो ऐसी Video देखने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल <clears throat> magnetbrains.com पे जाना है, या फिर जो यूट्यूब चैनल है Magnet Brains का वहां पर आप जाएं, वहां पर आपको ऐसे बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपको एक दो चैप्टर पढ़ लिया फिर कोई कूपन लगाना पड़ रहा हो, पेमेंट करना पड़ रहा हो, ऐसा बिल्कुल नहीं है, है ना। सारा कंटेंट बिल्कुल क्वालिटी कंटेंट बिल्कुल फ्री अवेलेबल है।
ठीक है, तो बस अंत में यही कहूंगा कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें और अगर आप चैनल में नए हो तो आप इसको जल्दी सब्सक्राइब करें ताकि कोई भी अपकमिंग वीडियो हो वो आपसे बिल्कुल मिस ना हो, और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल पाए। Thank you.